पिछली वीडियोस में मैंने आपको OOPS के 3PLERS बता दिये हैं और आज हम बात करेंगे inheritance की inheritance क्या होता है? तो inheritance का मतलब होता है कि एक class दूसरी class को inherit कर रही है अब हम इसको एक example से समझ लेते हैं आपके पापा की कुछ चीज़ें similar होंगी आपके दादा जी जैसी और कुछ चीज़ें आपकी similar होंगी आपके पापा जैसी तो आप पापा को inherit कर रहे हो और पापा आपके दादा को inherit कर रहे है तो यह होता है inheritance तो जो class किसी class को inherit करती है उसको हम बोलते है child class या sub class और जो class inherit होती है उसको हम बोलते है parent class या super class और C++ में inheritance का syntax कुछ ऐसा होता है बाकी और ऐसी amazing thoughts के लिए मेरे चैनल को subscribe और वीडियो को like कर दो